भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मंच पर उपस्थित जिन्होंने इस फेस्टिवल को आयोजित किया और चिकमंगलूर को पूरे देश के मैप पर एक फेस्टिव सिटी के रूप में लाया, ऐसे मेरे भाई और कर्नाटक के एक वरिष्ठ नेता एमएलए श्री सीटी रवि जी, यहाँ पर उपस्थित मिस्टर केपी वेंकटेश, श्री वेणुगोपाल जी, श्री आनंद जी, श्री के एन रमेश जी, श्री जी प्रभु, श्रीमती उमा पारसनाथ, जिनको हमने सम्मानित किया, ऐसे आर्ट के क्षेत्र से एसपी जयंचार, म्यूजिक के क्षेत्र से श्रीमती इंदु विश्वनाथ, सोशल सर्विस के क्षेत्र से पीके अहमद और श्रीमती मोहिनी सिद्धेगौड़ा और पौर कर्मिका सर्विस से श्रीमती गुरम्मा, श्री जमशेद अहमद, मंच पर उपस्थित सभी सम्मान्य अतिथिगण और उपस्थित सभी बहनों और भाइयों, नन्नु चिक्कमगलुरु हब्बಕ್ಕೆ ಆಹ್ವಾನಿಸಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ಹೃದಯಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಮಕರ ಸಂಕ್ರಾಂತಿಯ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ಸಿಟಿ ರವಿ ಅವರನ್ನು ಎಂದನೆಯ ಬಾರಿ ಗೆಲ್ಲಿಸುವ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಮೇಲಿದೆ. ಚಿಕ್ಕಮಗಳೂರು ಭಾರತದ ಕಾಫಿ ನಾಡು. ಚಿಕ್ಕಮಗಳೂರು भारत का की कॉफी की भूमि तो है ही, लेकिन साथ-साथ आज मैं ये कह सकता हूं कि this is one of the cleanest city in Karnataka.
I have been to many cities in India while I entered Chikmagaluru. सीटी रवि जी, मैंने ये देखा, बहुत अच्छा क्लीनलीनेस मुझे यहां पर दिखाई पड़ा और इसका श्रेय आपके नेतृत्व को, नगर निगम को और उसके साथ-साथ जिनका हमने स्वागत किया ऐसे पौर कर्मिका सर्विस को जाता है, इसलिए मैं उनका भी बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूं। वैसे तो आपने बिल्कुल सही कहा, महाराष्ट्र और कर्नाटक का बहुत पुराना रिश्ता है और विशेष रूप से मराठी और कन्नड़ा ये दोनों बहुत प्राचीन इस प्रकार की भाषाएं हैं और बहुत समृद्ध भाषाएं हैं। इन भाषाओं में जो साहित्य तैयार हुआ है वो प्राचीन काल से समाज को दिशा देने का काम करता है और इसीलिए जब यहाँ का निमंत्रण मिला तो मैंने भी ये सोचा कि मैं भी जाकर देखूं चिकमंगलुरु में हब्बा कैसे होता है और विशेष रूप से मैं तो यहां आया हूं, I have come here for my brother सीटी रवि, क्योंकि मेरे भाई सीटी रवि इतना अच्छा यहां पर ये कार्यक्रम आयोजित करते हैं और I have seen whatever he does is a grand. छोटा काम वो करते ही नहीं है, जो करते हैं बड़ा करते हैं। इसलिए मुझे पता था कि यहां पर आने के बाद एक बहुत बड़ा फेस्टिवल देखने को मिलेगा, पर यह फेस्टिवल देखने के बाद ऐसा लगता है पूरा चिकमंगलुरु ही यहां पर आया हुआ है। एवरीबॉडी हैज कम, हर व्यक्ति यहां पर आया है। और मैं मानता हूं कि ये किसी भी फेस्टिवल की सफलता इस बात में होती है, जैसे श्रीपाद भाऊ ने कहा कि हाउ मेनी पीपल पार्टिसिपेट, लोग कितना पार्टिसिपेट करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसकी पूरी थीम एक भारत श्रेष्ठ भारत, ये हमारी थीम है और ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि we are the oldest continuous civilization of world. हम दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता है, सबसे प्राचीन सभ्यता है, सबसे पुरानी संस्कृति है।
और हमारे हर स्टेट में वहां की कला हो, वहां का गाना हो, वहां का साहित्य हो, इसमें एक मिट्टी की खुशबू है, इसमें एक प्राचीनता का भाव है और वो सारी चीजें उनको एक डायस, उनको एक मंच देने का काम सीटी रवि जी आपके इस फेस्टिवल ने यहां पर किया है। और कर्नाटक के और चिकमंगलुरु के लोगों को भी पूरे देश की कलाएं इस मंच के माध्यम से दिख रही है और साथ में जो हमारे कर्नाटक की भी साहित्य है, संस्कृति है, परंपरा है, वो भी यहां पर हमको दिखाई पड़ती है। और मैं देख रहा था जब रवि जी ने पूछा कि फूड स्ट्रीट पर कितने लोग गए, तो ज्यादा लोगों के हाथ ऊपर थे और मैंने कई लोगों को देखा उन्होंने नॉनवेज पर भी हाथ खड़ा किया और वेज पर भी हाथ खड़ा किया। तो मुझे लगता है कि लोगों को ये स्ट्रीट फूड भी बहुत पसंद आया है। एक बहुत अच्छा ये कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित किया गया और विशेष रूप से हम समाज में जो अच्छा काम करते हैं उनको यहाँ पर फेलिसिटेट कर रहे हैं, उनका सम्मान कर रहे हैं, ये भी मैं ऐसा मानता हूं बहुत अच्छी बात है। और विशेष रूप से हमारे जो सफाई कर्मी है उनका यहाँ पर सम्मान होना, ये मैं ऐसा मानता हूं कि समाज ने उनको एक प्रकार से इस सम्मान के माध्यम से थैंक यू कहा है, तो मैं उनका भी बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। मैं ज्यादा लंबा भाषण नहीं करूंगा क्योंकि मेरा भाषण आपको कितना समझ में आ रहा है मुझे नहीं पता, लेकिन थोड़ा थोड़ा तो पक्का पता आ रहा होगा क्योंकि रवि जी जब कन्नड़ा में बोल रहे थे तो 50% तो मैं समझ गया। I could understand 50% Kannada. So आखिर हमारी सारी भाषाएं एक दूसरे की बहनें हैं, they are sisters. All the languages, Indian languages are sisters of each other, so we can understand at least 50% of our languages. तो मुझे लगता है कि एक बहुत सुंदर ऐसा ये फेस्टिवल आपने यहां लिया और मुझे आने का मौका आपने दिया, यहां पर इन सभी लोगों का सम्मान करने का मौका दिया, इसलिए आपका, कर्नाटक की सरकार का और सभी आयोजकों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। और मेरे भाई सीटी रवि जी, मैं ब्रदर सीटी रवि, इनको मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूं। जय हिंद।